अमेरिका के personal finance expert Dave Ramsey कहते हैं कि आम लोगों के पास वेल्थ बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है उनकी Monthly Income. पर ज़्यादातर लोग अपने Monthly Income को ठीक से मैनेज नहीं कर पाते और सालों तक Monthly Income बनाने के बाद भी वो वेल्थी नहीं बन पाते हैं। इसलिए वेल्थी बनने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने Monthly Income को सही से मैनेज करें। और इसी चीज़ को समझने के लिए हम इस वीडियो में Billionaire बिजनेसमैन Li Ka-shing के Money Management के एडवाइस को जानेंगे। हम जानेंगे कि Money Management के लिए वो क्या एडवाइस देते हैं और हम उसे कैसे अच्छे से यूज कर सकते हैं। Money Management की स्किल सीखना हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसे सही से समझने के लिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel true investing पर। अगर आप स्टॉक मार्केट इन्वेस्टिंग और फाइनेंस बिल्कुल आसानी से सीखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट ट्रू इन्वेस्टिंग डॉट इन जरूर विजिट करें। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Li Ka-shing हांगकांग के सबसे रिचेस्ट बिजनेसमैन में से एक हैं, पर उनका जन्म एक बेहद गरीब परिवार में हुआ था और इस वजह से वो पैसों की इंपॉर्टेंस को बहुत अच्छे से समझते हैं। जीरो से स्टार्ट करके आज बिलियंस ऑफ डॉलर्स के मालिक बनने के अपने सफर में Li Ka-shing ने पैसों के बारे में बहुत कुछ सीखा है और अपनी लर्निंग्स और एक्सपीरियंस को वो अक्सर लोगों से शेयर करते हैं। दोस्तों, Li Ka-shing हमें अपने Monthly Income को पांच हिस्सों में बांटने को कहते हैं, जिसका पहला हिस्सा है लिविंग एक्सपेंस का, यानी कि रहने खाने के खर्चे, और वो इसके लिए इनकम का मैक्सिमम थर्टी परसेंट यूज करने की एडवाइस देते हैं। उनका कहना है कि जब हम यंग होते हैं तो हमें खाने और रहने के लिए कम से कम पैसे खर्च करने चाहिए, ताकि हम इस टाइम के लिमिटेड पैसों को उन चीज़ों में लगा सकें जिससे हमें फ्यूचर में फ़ायदा हो। दोस्तों, दूसरा हिस्सा है सेविंग्स और इन्वेस्टिंग का, जिसमें Li Ka-shing monthly income का मिनिमम ट्वेंटी फाइव परसेंट देने की एडवाइस देते हैं, जिसके दो मेन फ़ायदे हैं। पहला ये कि जैसे जैसे हमारे इन्वेस्ट किए हुए पैसे बढ़ेंगे वैसे वैसे हमारा फ्यूचर फाइनेंशियली सेफ होता जाएगा। और दूसरा ये कि फ्यूचर में अगर हम कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहें तो उसके लिए हम अपने सेव या इन्वेस्ट किए हुए पैसों को यूज कर पाएंगे। और Li Ka-shing कुछ टाइम के बाद अपनी Monthly Income के साथ साथ सेव किए हुए पैसों में से थोड़े पैसों से कोई स्मॉल बिजनेस स्टार्ट करने की एडवाइस देते हैं। हो सकता है कि हमारा बिजनेस सक्सेसफुल हो जाए, जो हमारे लिए सबसे बेस्ट रहेगा, लेकिन हो सकता है कि हमारा बिजनेस फेल हो जाए, जिससे हमें लॉस होगा। पर क्योंकि हमने बिजनेस में अपने सेविंग के थोड़े से ही पैसे लगाए थे, हमें इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा और हमें उस बिजनेस की गलतियों से सीख कर कुछ टाइम में फिर से नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहिए। Li Ka-shing कहते हैं कि अगर हम इस तरीके से अपने पैसों को यूज करके नए नए बिजनेस स्टार्ट करते रहे तो एक टाइम के बाद हमारे बिजनेस सक्सेसफुल बनेंगे और फिर हम तेज़ी से अपने लिए पैसे बना पाएंगे। दोस्तों, तीसरा हिस्सा है नेटवर्किंग के लिए, जिसमें Li Ka-shing monthly income का ट्वेंटी परसेंट यूज करने को कहते हैं। वो कहते हैं कि फ्यूचर में हम कितने सक्सेसफुल और रिच बनते हैं ये इस बात पर भी डिपेंड करता है कि हमारे नेटवर्क में कौन-कौन लोग हैं, यानी कि हमारा मिलना जुलना किन लोगों के साथ होता है। इसलिए हमें हर महीने नए लोगों से मिलकर अपने नेटवर्क को बढ़ाना चाहिए। Li Ka-shing कहते हैं कि हमें हर महीने ऐसे लोगों को अपने पैसों से लंच या डिनर पर ले जाना चाहिए जो हमसे ज़्यादा सक्सेसफुल, ज़्यादा स्मार्ट और ज़्यादा रिच हो, या जिनके गोल्स हमसे बहुत बड़े हों, या जिन्होंने हमारी किसी न किसी तरीके से हेल्प की है। हर महीने ऐसा लगातार करने से कुछ सालों में हमारा नेटवर्क बहुत बड़ा हो जाएगा, जिसमें सिर्फ सक्सेसफुल और स्मार्ट लोग होंगे और इन लोगों के बीच में हमारी अच्छी रेपुटेशन बनेगी, जो हमारे लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ ओपन करेगा।
दोस्तों, चौथा हिस्सा है हमारी लर्निंग के लिए, जिसमें li ka shing monthly income का 15 परसेंट यूज करने की एडवाइस देते हैं। वो कहते हैं कि पैसों का सबसे सही यूज हम खुद की नॉलेज और स्किल बढ़ाने में कर सकते हैं। इसके लिए वो बुक्स पढ़ने की और अच्छे सेमिनार्स और कोर्सेज करने की एडवाइस देते हैं और इनसे हम जो भी सीखते हैं उसे दूसरे लोगों से शेयर करना चाहिए, जिससे लोगों के बीच में हमारी अच्छी क्रेडिबिलिटी और इमेज बने। Li Ka-shing कहते हैं कि जैसे जैसे हम लर्निंग्स में लगातार पैसे लगाकर अपनी नॉलेज को बढ़ाएंगे और सीखी हुई चीज़ों को अपने लाइफ में अप्लाई करेंगे, हमारी अर्निंग भी बढ़ती जाएगी। और Monthly Income का पांचवा और आखिरी दस परसेंट हिस्सा li ka shing ट्रैवलिंग में यूज करने को कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, li ka shing ट्रैवलिंग को भी बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं। हम अपने काम में अपना हंड्रेड परसेंट देते रहें, इसके लिए वो हमें वर्क से टाइम टू टाइम ब्रेक लेकर नई नई जगहों पर ट्रैवल करने की एडवाइस देते हैं। वो कहते हैं कि ट्रैवल से हमारा माइंड रिचार्ज होता है और हमें नए नए एक्सपीरियंसेस होते हैं। दोस्तों, li ka shing कहते हैं कि हमें हर मंथ अपने इनकम में से दस परसेंट ट्रैवल के लिए सेव करना चाहिए और उससे साल में कम से कम एक बार विदेश जरूर घूमना चाहिए। ऐसा करने से हमें कुछ सालों में अलग अलग देशों के कल्चर के बारे में नॉलेज होगी, जिससे हमें लाइफ और वर्ल्ड के बारे में सीखने को मिलेगा और जो हमें एक बेहतर इंसान बनाएगा। इस तरह li ka shing के एडवाइस से हमें अपनी Monthly Income को पांच हिस्सों में यानी लिविंग, इन्वेस्टिंग, नेटवर्किंग, लर्निंग और ट्रैवलिंग में बांटना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए अगर हमारी Monthly Income तीस हज़ार रुपये है तो हमें उसका थर्टी परसेंट यानी नौ हज़ार रुपये लिविंग एक्सपेंस पे यूज करना चाहिए। ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी सात हज़ार पाँच सौ रुपये हमें फ्यूचर के लिए सेव या इन्वेस्ट करना चाहिए। ट्वेंटी परसेंट यानी छः हज़ार रुपये नेटवर्किंग यानी स्मार्ट और सक्सेसफुल लोगों से दोस्ती करने में यूज करना चाहिए। फिफ्टीन परसेंट यानी चार हज़ार पाँच सौ रुपये बुक्स में और कोर्सेज में और स्किल डेवलप करने में यूज करना चाहिए। और टेन परसेंट यानी तीन हज़ार रुपये ट्रैवल करने के लिए सेव करना चाहिए। दोस्तों, li ka shing कहते हैं कि हमें पैसों को तो सही से मैनेज करना ही चाहिए, पर उसके साथ साथ अपने इनकम को बढ़ाने की भी कोशिश करनी चाहिए, जिसके लिए वो हमें पार्ट टाइम जॉब करने की एडवाइस देते हैं। और वो सबसे अच्छी जॉब सेल्स की जॉब को कहते हैं, क्योंकि सेल्स की स्किल को वो सबसे इंपॉर्टेंट स्किल्स में से एक मानते हैं। वो कहते हैं कि जब हम सेल्स करते हैं तो हम लोगों के बारे में बहुत कुछ सीखते हैं, कौन सी चीज़ें सेल होती है और कौन सी नहीं, लोग क्यों और कब चीज़ें बाय करते हैं, ये समझ में आता है। साथ ही वो कहते हैं कि वर्ल्ड के सभी सक्सेसफुल लोग बहुत अच्छा सेल्स करते हैं, क्योंकि उन्हें अक्सर अपने आइडियाज, थिंकिंग और विजन को दूसरे लोगों को सेल करना होता है, जिसके बिना सक्सेसफुल होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और इसलिए बेहद ज़रूरी है कि हम जितना जल्दी हो सके सेल्स की स्किल को सीखें। दोस्तों, li ka shing कहते हैं कि हमारी इनकम चाहे कितनी भी हो, हमें उसे उनके बताए पांच भागों में ज़रूर बांटना चाहिए। रहने और खाने में कम से कम पैसे खर्च करने चाहिए, रेगुलरली सेव और इन्वेस्ट करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा स्मार्ट, सक्सेसफुल और रिच लोगों से फ्रेंडशिप करनी चाहिए, बुक्स, कोर्सेज और ट्रेनिंग प्रोग्राम से अपनी नॉलेज और स्किल को बढ़ाना चाहिए और वर्क से ब्रेक लेकर ट्रैवल करते रहना चाहिए। अगर हम कुछ सालों तक ऐसा करते हैं तो टाइम के साथ हमारी इनकम बढ़ती जाएगी और एक टाइम के बाद हमारे पास बहुत अच्छे पैसे होंगे।
Li Ka-shing कहते हैं कि अगर हम यंग हैं या हमारे पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं तो इसमें दुखी या परेशान होने की या घबराने की कोई बात नहीं है। हमें ऐसे टाइम में खुद में इन्वेस्ट करना चाहिए और अपनी नॉलेज, स्किल और नेटवर्क बढ़ाने में फोकस करना चाहिए। हमें ये समझना चाहिए कि लाइफ में आगे बढ़ने के लिए कौन सी चीज़ें ज़रूरी है और कौन सी नहीं, और हमें कौन सी चीज़ों में अपने लिमिटेड पैसे, टाइम और एनर्जी को इन्वेस्ट करना चाहिए और किन चीज़ों में अपने मेहनत से कमाए हुए पैसों को वेस्ट नहीं करना चाहिए। हमें ये समझना होगा कि हम आज जो कुछ भी करते हैं उससे ही हमारा फ्यूचर बनता है, और अगर हम अपने फ्यूचर को अच्छा बनाने के लिए मेहनत नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा। दोस्तों, li ka shing कहते हैं कि सक्सेस को डिजाइन किया जा सकता है, करियर को प्लान किया जा सकता है और एक हैप्पीनेस भरी लाइफ को पहले से ही तैयार किया जा सकता है। बस ज़रूरत है कि हम इसके लिए आज से ही वर्क स्टार्ट करें और कोई भी डिसीजन लेने से पहले ये ज़रूर सोचें कि उसका हमारे फ्यूचर पर क्या असर होगा। तो दोस्तों, ये था हमारा video billionaire businessman Li Ka-shing के Money Management के एडवाइस के ऊपर। हमें पूरी उम्मीद है कि आप उनके एडवाइस को फॉलो करके अपने लिए एक अच्छा फ्यूचर बनाना स्टार्ट करेंगे। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों में भी शेयर करें और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.